दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि सांप और छिपकली के अलावा भी इस धरती पर सबसे खतरनाक जहरीले जानवर पाए जाते हैं, जिनका जहर एक बार किसी के शरीर में पहुंच जाए तो वो दोबारा कभी नहीं उठता। ये जानवर इतने जहरीले हैं कि ये सिर्फ जानवरों को नहीं बल्कि इंसानों को भी अपने कांटे से मौत के मुंह में पहुंचा देते हैं। वैसे अगर आप इनके बारे में नहीं जानते तो चलिए फिर हम आपको बताते हैं। नंबर एक, ब्राजीलियन wandering spider. वैसे तो आपने बहुत सी मकड़ियां देखी होंगी, लेकिन आज जो मकड़ी हम आपको दिखाने वाले हैं ये सबकी मां है। इस मकड़ी का नाम है ब्राजीलियन wandering spider. इसका नाम वंडरिंग इसलिए पड़ा क्योंकि ये रात के सुनसान पहर में अपने शिकार को तलाश करने के लिए घूमती रहती है और ये मकड़ी सिर्फ रात में ही अपने शिकार को दबोचती है। दिन में ये मकड़ी केले के पेड़ में छुपकर बैठ जाती है और ये सिर्फ ब्राजील में ही नहीं बल्कि ये अलग-अलग देशों में भी देखने को मिलती है। साल 2005 की बात है जब इंग्लैंड में इंपोर्ट किए हुए केले को बर्तन में रखा गया तो ये मकड़ी उसके अंदर बैठी थी। इसने किचन में किसी चीज पर अपने दांत गड़ा दिए, जिसके बाद उस घर के मालिक की बहुत ज्यादा हालत खराब हो गई और अगले एक हफ्ते के बाद उसे हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा क्योंकि इस आदमी के शरीर में इस मकड़ी का जहर पहुंच गया था, लेकिन वो बहुत ही थोड़ी मात्रा में था, इसलिए उस आदमी को बचा लिया गया। ये मकड़ी जब ज्यादा गुस्से में होती है तभी अपने शिकार को देखती है तो उस पर हमला करने के लिए अपने दांतों और अपने पंजों का इस्तेमाल करती है और इन्हीं की मदद से अपना खतरनाक जहर सामने वाले के शरीर में उतार देती है। इस मकड़ी के अंदर न्यूरोटॉक्सिन PHTX3 पाया जाता है जो नसों में जाकर आतंक मचाता है और फिर पूरे शरीर में फैल जाता है, जिसके बाद इंसान को बहुत ज्यादा दर्द का एहसास होता है और साथ ही इससे आपके मसल्स भी काम करना बंद कर देते हैं। और अगर आप इस जहर को जल्दी से शरीर में फैलने से नहीं रोकते तो इससे आपकी जान भी जा सकती है, बोले तो टक से गायब। Number two, Komodo dragon. ये एक बहुत ही विशाल रेंगने वाली छिपकली है जो देखने में तो खूंखार लगती है और साथ ही इसका जहर भी कुछ कम खतरनाक नहीं है। ये प्रजाति इस धरती पर करीब 200 साल से रह रही है। इसका जहर कहीं भी इतना असर नहीं करता जितना कि शरीर में प्रोटीन जीन्स के लिए घातक साबित होता है। कोमोडो ड्रैगन वो प्राणी है जो एक बार अगर किसी के शरीर में अपना जहर इंजेक्ट कर देता है तो समझ लीजिए कि सामने वाला बिना हिले डुले हथियार डाल देगा, क्योंकि कोमोडो का जहर शरीर में पहुंचते ही बॉडी को पैरालाइज करना शुरू कर देता है। Number three, cone snail. अब बात करते हैं cone snail की, जो देखने में बिल्कुल भी खतरनाक या फिर जहरीला नहीं दिखाई पड़ता। इसका कलर ब्राउन और व्हाइट होता है, साथ ही इसके शरीर पर लाइनें खींची होती हैं। ये देखने में बड़ा ही सुंदर होता है। ये स्नेल गर्म पानी में रहते हैं और इन्हें पूरी दुनिया में आसानी से देखा जा सकता है। इन स्नेल के अंदर कुछ वेनम ग्लैंड्स मौजूद होती हैं, जैसे छोटे-छोटे ट्रांसपेरेंट हार्पून्स, जिनकी मदद से ये शरीर में बहुत तेजी से जहर को इंजेक्ट कर देते हैं और इनका जहर दुनिया का सबसे तेज और जल्दी असर करने वाला जहर माना जाता है।
इसकी सबसे खास बात यह है कि इनके जहर का पता आसानी से चल नहीं पाता। ज्यादातर जो जहरीले शिकारी होते हैं वो एक या फिर कुछ टॉक्सिन्स अपने शरीर से बाहर निकालते हैं, लेकिन ये cone snail के शरीर में 100 से ऊपर अलग अलग तरह के टॉक्सिन्स पाए जाते हैं जो अलग अलग तरीकों से शरीर के नर्वस सिस्टम पर अटैक करते हैं। ये स्नेल बहुत ही ज्यादा जहरीले होते हैं और इनके अंदर कुछ ऐसी खासियत है जिससे ये आसानी से किसी को भी अपने जहर का मजा चखा देते हैं। अगर आपको भी लगता है कि आप जंगल की या फिर खतरों की दुनिया से कोसों दूर हैं तो ये सिर्फ आपकी गलतफहमी है, क्योंकि पूरी दुनिया में हर साल करीब 100 से 1000 लोग लगभग 500 अलग-अलग सांपों की जहरीली प्रजातियों की बाइट से मौत का सामना करते हैं। कुल मिलाकर ज्यादातर मौतें होती हैं जहर की वजह से। Number 4, golden dart frog. अब बात करते हैं गोल्डन डार्ट फ्रॉग की, जिन्हें जहरीली प्रजाति की लिस्ट में शामिल किया गया है। ये मेढक अमेज़न के जंगलों में घूमते फिरते हैं। इन मेढकों की लंबाई की बात करें तो इनकी लंबाई करीब 5 सेंटीमीटर तक होती है। वहीं इनका रंग कुछ चमकदार पीले रंग का होता है। इस मेढक को दुनिया का सबसे खतरनाक टॉक्सिन प्रोड्यूस करने वाला जीव माना जाता है, जो एक बहुत ही अलग और असाधारण है, जिसे बेटाटॉक्सिन के नाम से जाना जाता है। यह जहर मेढक की दूसरी नॉर्मल प्रजातियों के जहर से 20 गुना ज्यादा खतरनाक और जानलेवा साबित होता है। एल्कालॉइड्स पॉइजन कुछ हद तक पौधों के बीजों पर बेस्ड होती है, जैसे मॉर्फिन, निकोटीन और कैफीन। ये सब अल्कलॉइड्स के टाइप्स हैं। बेट्राटॉक्सिन पोटेंट न्यूरो कार्डियोटॉक्सिन है, जिसका मतलब है कि ये सीधा आपके दिमाग और दिल पर हमला करते हैं। यही दोनों चीजें इंसान को जिंदा रहने के लिए काफी होती हैं। इस जहर के असर से ये पार्ट्स काम करना बंद कर देते हैं और साथ ही नर्वस इंपल्स को भी रोक देती हैं। हमारे शरीर में कुछ खास कोशिकाएं होती हैं जिनको ये पैरालाइज कर देते हैं। ये मेढक अपने जहर का इस्तेमाल तब करते हैं जब ये बर्ड से अपनी सुरक्षा करते हैं, लेकिन कुछ सालों से ये देखा जा रहा है कि मेढक की एक प्रजाति इस जहर का इस्तेमाल अपने बचाव में नहीं बल्कि शिकार को मारने में कर रही है, जिसका नाम है गोल्डन डार्ट फ्रॉग। इसके जहर से 2 साल के अंदर ही की मौत नजर आने लगती है। डार्ट फ्रॉग की सबसे खास बात यह है कि जहर उसे अपनी डाइट से मिलता है, जिसमें बीटल्स, दीमक और साथ ही चींटियां शामिल हैं। यही सब खाने से डार्ट फ्रॉग को ताकत और मारने के लिए जहर मिलता है। Number 5, Australian box jellyfish. Australian box jellyfish ये धरती का एक ऐसा खतरनाक जहरीला जीव है जिसका जहर भाई मौत से कम नहीं है। ये देखने में भी कुछ अलग ही है, साथ ही इसकी लंबाई भी अच्छी खासी देखने को मिलती है। इस जेलीफिश के जो टेंटिकल्स होते हैं उनकी लंबाई करीब करीब 3 मीटर तक की होती है और इसका मुंह कुछ बॉल के आकार का होता है। ये टेंटिकल्स मिलियंस नेमाटोसाइटिस से मिलकर बने होते हैं। इन्हीं की मदद से ये दुश्मन के शरीर में जहर उतारने में कामयाब हो पाती है। इसके जहर की वजह से मरने से पहले इंसान पूरी तरह से तड़प जाता है और उसको कुछ पता नहीं रहता कि उसके साथ क्या हो रहा है। इसलिए इस जेलीफिश को सबसे ज्यादा जहरीला जीव माना जाता है। इसमें जो न्यूरोटॉक्सिन होते हैं वो आपके शरीर के नर्वस सिस्टम को पूरी तरह से खराब कर देते हैं और जो कार्डियोटॉक्सिन है वो पूरी कोशिश करते हैं कि आपके दिल को ब्लॉक कर दें, और जो डेर्मोनेक्रोटिक केमिकल है वो तो जल्द से जल्द आपको मार गिराते हैं। इसलिए इस जेलीफिश के आतंक से दूरी बनाए रखें।
Number six, stone fish. Stone fish ये बहुत ही खतरनाक मछली है। ये मछली ज्यादातर ऑस्ट्रेलिया के बीच पर देखने को मिलती है। ये देखने में पत्थर जैसी होती है, इसलिए कोई भी इस पर आसानी से पैर रख देता है और इस वजह से इसका जहर इंसान के शरीर में पहुंच जाता है। लेकिन इसके जहर से मौत तो नहीं होती, हाँ पर जान पर जरूर बनाती है। Number seven, harvest ant. ये चींटियां दुनिया की सबसे खतरनाक चींटियों की लिस्ट में शामिल है। इनका जहर बहुत ज्यादा खतरनाक और दर्दनाक होता है। जब भी ये किसी इंसान को काटती हैं तो उसके शरीर में एक अलग सी तबाही मच जाती है और बहुत ज्यादा दर्द का एहसास होता है। इसलिए इन चींटियों को सबसे जहरीली चींटी होने का खिताब दिया गया है। दोस्तों, आपको इनमें से कौन सबसे जहरीला और दर्दनाक लगा, कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।